तारों में अकेला चाँद जगमगाता है, मुश्किलों में अकेला इंसान डगमगाता है। कांटों से घबराना मत मेरे दोस्त, क्योंकि कांटों में ही अकेला गुलाब मुस्कुराता है। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है 8 जून और आज के जो भी लेटेस्ट करेंट अफेयर्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बने हैं आज इस वीडियो में आपके लिए लेकर आ गया हूं। साथ ही साथ क्वेश्चन से रिलेटेड एक्स्ट्रा फैक्ट्स जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है वो भी सारे क्वेश्चन डिस्कस करूंगा। और दोस्तों वीडियो के लास्ट में एक इंपॉर्टेंट करेंट अफेयर्स की क्विज है, उसको आपको सॉल्व करके कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना, जैसा कि आप डेली करते आए हैं। और इस वीडियो की pdf फाइल डाउनलोड करने के लिए दोस्तों वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी, आप वहाँ जाकर डाउनलोड कर लीजिए। और साथ ही दोस्तों जो लोग चैनल पर पहली बार विजिट करें चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में जो घंटी उसको ऑन कर लें ताकि आपको मॉर्निंग में इसी टाइम पर Daily current affairs की वीडियोज़ मिलती रहे। और दोस्तों प्लीज़ वीडियो पसंद आने पर लाइक और शेयर जरूर करें। दोस्तों एक लाइक तो बनता है आप उत्साहवर्धन बढ़ाने के लिए। तो चलिए दोस्तों प्रारंभ करते हैं आज का वीडियो बिना देर किए। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किस आयोग ने अपना ऑनलाइन आरटीआई पोर्टल लॉन्च किया, यानी right to education portal launch किया है? तो दोस्तों हाल ही में जो तो चुनाव आयोग ने अपना आरटीआई पोर्टल लॉन्च किया, जिसका नाम है दोस्तों R T I dot E C I dot N I C dot in. और यह जो है दोस्तों सूचना के अधिकार अधिनियम के तहत लॉन्च किया गया है और इसका जो उद्देश्य सूचना मांगने वाले आवेदकों को सुविधा प्रदान करना है। वहीं बात करें दोस्तों चुनाव आयोग की, देखिए दोस्तों चुनाव आयोग है वो भारतीय संविधान में आर्टिकल 324 के तहत राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, लोकसभा तथा विधानसभा हेतु स्वतंत्र एवं निष्पक्ष चुनाव प्रक्रिया की व्यवस्था के लिए निर्वाचन आयोग का प्रावधान किया गया है। ठीक है, और दोस्तों राष्ट्रपति द्वारा मुख्य चुनाव आयुक्त दो अन्य चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति करता है। वहीं बात करें कार्यकाल के दोस्तों तो छः वर्ष और पैंसठ वर्ष की आयु तक पूरे होने तक है। और वर्तमान में जो तो भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? ओम प्रकाश रावत जी। और जो दो चुनाव आयुक्त और हैं वो अशोक लवासा और सुनील अरोड़ा जी। और बात करें दोस्तों भारत के पहले मुख्य चुनाव आयुक्त कौन थे? वो थे दोस्तों सुकुमार सेन जी। ठीक है, और इसकी स्थापना कब की गई थी? तो 25 जनवरी 1950 को चुनाव आयोग का गठन किया गया था। ठीक है, बात करें मानवाधिकार आयोग की दोस्तों, तो देखिए दोस्तों जो मानवाधिकार आयोग है इसकी गठन कब हुआ था? 93 में। और जो वर्तमान में अध्यक्ष है दोस्तों वो एच एल दत्तू जी, और इसका जो हेडक्वार्टर है वो है नई दिल्ली में। ठीक है, वहीं बात करें वित्त आयोग की, देखिए दोस्तों जो वित्त आयोग है इसका गठन जो राष्ट्रपति द्वारा आर्टिकल 280 के तहत किया जाता है पाँच वर्ष के लिए। और देखिए दोस्तों जो वर्तमान में पंद्रहवें वित्त आयोग का अध्यक्ष है वो एन के सिंह, और इसका गठन कब हुआ था? 1951 में। तो ये जितने सारे फैक्ट मैं इंपॉर्टेंट फैक्ट शेयर किया हूँ दोस्तों वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। एक एक फैक्ट ये एसएससी और रेलवे एग्जाम में पूछ लिया जाता है। इसी तरह मैं सारे क्वेश्चन मैं आपसे डिस्कस करूंगा, इसलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। तो हाल ही में किस आयोग ने अपना ऑनलाइन आरटीआई यानी right to education portal launch किया है? तो ये किया दोस्तों चुनाव आयोग ने। वहीं बात करें दोस्तों आरटीआई यानी राइट टू एजुकेशन की, तो ये देखिए दोस्तों भारत में 12 अक्टूबर 2005 से लागू कर दिया गया था। इसके माध्यम से जो दोस्तों प्रशासन को पारदर्शी और उत्तरदायी बनाया जा सकता है और भ्रष्टाचार पर अंकुश लगाया जा सकता है। ठीक है, चलिए तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, केंद्र ने किसकी अध्यक्षता में एस ई जेड यानी स्पेशल इकोनॉमिक जोन नीति में बदलाव करने के लिए समूह का गठन किया है? देखिए दोस्तों केंद्र ने जो है तो भारत फोर्ज बाबा कल्याणी की अध्यक्षता वाले प्रतिष्ठित व्यक्तियों के एक समूह देश की विशेष आर्थिक क्षेत्र यानी स्पेशल इकोनॉमिक जोन नीति का अध्ययन करने के लिए गठित किया है। और हम आपको बता दें दोस्तों, जो एस है यानी स्पेशल इकोनॉमिक एक्ट है 2005 में पारित हुआ था, जो निवेशकों को कर प्रोत्साहन दे रहा था, लेकिन क्षेत्र में निवेश को बाद में न्यूनतम वैकल्पिक कर और लाभांश वितरण कर के दायरे में लाया गया, जिससे एस में पैसे के प्रवाह में कमी आ गई। तो केंद्र ने किसकी अध्यक्षता में स्पेशल इकोनॉमिक जोन यानी विशेष आर्थिक क्षेत्र नीति में बदलाव के लिए एक समूह गठन किया है? ये क्या दोस्तों, भारत फोर्ज बाबा कल्याणी की अध्यक्षता की एक समिति में, ठीक है, व्यक्तियों के एक समूह में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। हाल ही में भारत ने 2013 से मातृ मृत्यु दर में कितने प्रतिशत की गिरावट दर्ज की है? देखो दोस्तों, हाल ही में भारत ने जो 2013 से मातृ मृत्यु दर में जो है तो दोस्तों 22%, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी है, 22% जो है तो गिरावट दर्ज की है। हम आपको बताया दोस्तों, भारत जो है तो 2013 से मातृ मृत्यु दर यानी एम आर एम एम आर में इस तरह से होने वाली मृत्यु दर में 22% की उल्लेखनीय गिरावट दर्ज की गई है। सैंपल पंजीकरण प्रणाली बुलेटिन के अनुसार दो हज़ार ग्यारह से तेरह में दोस्तों एम एम आर एक सौ सड़सठ से घटकर दो हज़ार चौदह सोलह में एक सौ तीस हो गई है। वहीं बात करें दोस्तों स्वास्थ्य मंत्रालय के अनुसार जो है तो 2013 की तुलना में हर दिन 30 से अधिक गर्भवती महिलाओं को भारत में जो तो बचाया जा रहा है, ठीक है। तो हाल ही में जो है दोस्तों, हाल ही में भारत ने 2013 में मातृ मृत्यु दर में कितने प्रतिशत गिरावट दर्ज की है? तो ये की है दोस्तों 22%, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, यूएन रिपोर्ट के मुताबिक भारत में एफडीआई प्रवाह पिछले साल की तुलना में कितने अरब डॉलर नीचे गिरा है? तो देखिए दोस्तों, यूएन रिपोर्ट के मुताबिक जो है तो भारत एफडीआई में प्रवाह पिछले साल की तुलना में जो है दोस्तों चार अरब डॉलर का जो है तो नीचे गिरा है। संयुक्त राष्ट्र द्वारा एक नई व्यापार रिपोर्ट के मुताबिक 2016 में भारत में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश यानी फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट में जो है दोस्तों 44 बिलियन डॉलर से घटकर 40 अरब डॉलर हो गया है, जबकि भारत में बहिर्वाह दक्षिण एशिया में निवेश का मुख्य स्रोत दोगुना से भी ज़्यादा हो गया है। बात करें दोस्तों एफडीआई की, तो एफडीआई जो दोस्तों एक निवेश एक फर्म या व्यक्ति द्वारा एक देश में अन्य देश में स्थित व्यवसायिक हितों के लिए किया जाता है, ठीक है। प्रत्यक्ष विदेशी निवेश, एफडीआई के हिंदी में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश और इंग्लिश में फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। बात करें दोस्तों अंकटाड की, मुख्य संयुक्त राष्ट्र निकाय है जो व्यापार, निवेश और विकास मुद्दों को देखता है। अंकटाड का मुख्यालय कहाँ दोस्तों? ये जेनेवा स्विट्जरलैंड में, ठीक है। तो यूएन रिपोर्ट के मुताबिक भारत में एफडीआई प्रवाह पिछले साल की तुलना में कितने अरब डॉलर नीचे गिरा? ये गिरा दोस्तों फोर अरब, चार अरब डॉलर, ठीक है। और एफडीआई क्या है? एफडीआई का निवेश एक फर्म या व्यक्ति द्वारा एक देश में या अन्य देश में व्यावसायिक हितों के लिए किया जाता है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया द्वारा निर्धारित वर्तमान रेपो दर क्या है? देखिए दोस्तों, रिजर्व बैंक द्वारा निर्धारित जो वर्तमान रेपो दर है अभी जो है तो इसका उत्तर है six point two five percent, ठीक है। देखिए दोस्तों, हम आपको बता दें भारतीय रिजर्व बैंक की अगुवाई वाली मौद्रिक नीति समिति यानी एमपीसी ने नीतिगत दरों में बदलाव की घोषणा की है। इसमें रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट में 0.25 परसेंट की बढ़ोतरी की गई। इस बढ़ोतरी के बाद जो है दोस्तों नया रेपो रेट जो है 6.25 परसेंट और नया रिवर्स रेपो रेट जो है तो 6 परसेंट हो गया है। इसके अलावा जो तो नगद आरक्षित अनुपात यानी कैश रिजर्व रेशियो में कोई बदलाव न करते हुए इसे चार प्रतिशत ही रखा गया है, ठीक है। तो दोस्तों बता दें हम आपको कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया द्वारा निर्धारित वर्तमान रेपो दर क्या है, तो यह है दोस्तों six point two five percent। वहीं जो है दोस्तों कैश रिजर्व रेशियो जो है तो नहीं चेंज किया गया, इसे चार परसेंट ही रखा गया है और जो नया रिवर्स रेपो रेट है वो सिक्स परसेंट हो गया है। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्या है, रेपो रेट वो कितना हो गया है six point two five percent. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, गो एयर के सीईओ के रूप में निम्न में से किसे नियुक्त किया गया है? तो देखिए दोस्तों गो एयर के सीईओ के रूप में जो है तो कार्नेलिस रिस्विक को नियुक्त किया गया है, ठीक है। देखिए दोस्तों किफ़ायती विमान सेवा कंपनी गो एयर ने कॉर्नेलिस रिस्विक को अपना नया मुख्य कार्यकारी अधिकारी नियुक्त किया है और उनकी नियुक्ति जो है चार जून दो हज़ार अठारह से प्रभावी हो गई है, ठीक है। तो गो एयर के सीईओ के रूप में निम्न में से किसे नियुक्त किया गया है? कार्लेनिस रिस्विक को। अगला प्रश्न दोस्तों, जॉर्डन के नए प्रधानमंत्री के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? देखिए दोस्तों जॉर्डन के जो नए प्रधानमंत्री हैं ये हैं ओमार अल रज्जाज, ठीक है। देखिए दोस्तों जॉर्डन के प्रधानमंत्री हानी अल मुक्की ने चार जून दो हज़ार अठारह को अपने पद से इस्तीफा देने के बाद जॉर्डन के राजा अब्दुल्ला द्वितीय ने पूर्व शिक्षा मंत्री ओमार अल रज्जाज को जो है तो नया प्रधानमंत्री नियुक्त किया है। तो जॉर्डन के नए प्रधानमंत्री के रूप में किसको नियुक्त किया गया है? ओमार अल रज्जाज को। अगला प्रश्न दोस्तों, दोस्तों हाल ही में किस क्षेत्रीय क्रिकेट संघ को बीसीसीआई का सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार मिला है? तो दोस्तों हाल ही में जो है तो दिल्ली एवं जिला क्रिकेट एसोसिएशन को बीसीसीआई का सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार मिला है, ठीक है। वहीं बात करें दोस्तों बीसीसीआई की, इसका फुल फॉर्म है board of control for cricket in India और इसका जो स्थापना हुई थी दोस्तों वो थी 1928 में और वर्तमान जो प्रेसिडेंट हैं वो है सी के खन्ना जी, ठीक है। तो हाल ही में किस क्षेत्रीय क्रिकेट संघ को बीसीसीआई का सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार मिला है? दिल्ली एवं जिला क्रिकेट एसोसिएशन को, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है दोस्तों, एसोचैम के अध्ययन के मुताबिक दुनिया में ई कचरे का पांचवा सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? तो देखिए दोस्तों एसोचैम के अध्ययन के मुताबिक जो है तो दुनिया में ई कचरे का पांचवा सबसे बड़ा उत्पादक देश अपना भारत है, ठीक है। देखो दोस्तों दुनिया में सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रॉनिक कचरा यानी ई कचरा पैदा करने वाले शीर्ष पाँच देशों में भारत का नाम भी सम्मिलित है। इसके अलावा इस सूची में चीन, अमेरिका, जापान और जर्मनी है। वाणिज्य एवं उद्योग मंडल ने एसोचैम और एनईसी नेशनल इकोनॉमिक काउंसिल द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार भारत में ई कचरे का सर्वाधिक योगदान महाराष्ट्र का है, ठीक है। वहीं बात करें दोस्तों एसोचैम की, तो इसका फुल फॉर्म associate associated chamber of commerce, ठीक है। एसोचैम का full form associated chamber of commerce. इसका जो स्थापना हुई थी 1920 में, हेडक्वार्टर नई दिल्ली में और वर्तमान में जो प्रेसिडेंट है वो संदीप जजोदिया जी, ठीक है।
तो एसोचैम के अध्ययन के मुताबिक दुनिया में ई कचरे का पांचवा सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? वह है भारत। उसमें शीर्ष कौन सा है? शीर्ष देश इस सूची में चीन जो है तो फर्स्ट नंबर पे है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है दोस्तों। अगला प्रश्न दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया थिंक टैंक द्वारा जारी रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया का सर्वाधिक शांतिपूर्ण देश कौन सा है? देखिए दोस्तों, ऑस्ट्रेलियाई थिंक टैंक द्वारा जारी रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया का सर्वाधिक शांतिपूर्ण देश जो है तो वो है आइसलैंड, ठीक, ऑप्शन नंबर बी आइसलैंड। देखिए दोस्तों, ऑस्ट्रेलियाई think tank institute for economics and peace की ताज़ा रिपोर्ट के मुताबिक आइसलैंड लगातार ग्यारहवें वर्ष दुनिया का सर्वाधिक शांतिपूर्ण देश है। हिंसक अपराधों में कमी के चलते भारत वैश्विक शांति सूचकांक में एक पायदान चढ़कर एक सौ छत्तीसवें नंबर पर पहुंच गया, ठीक है। तो भारत जो इस नंबर इसमें किस नंबर पर है? 136 पोजीशन में। वहीं सीरिया लगातार पाँच वर्ष बाद भी सबसे कम शांति वाला देश है। तो सबसे कम शांति वाला देश सीरिया है और टॉप पर है आइसलैंड और भारत की स्थिति है 136। वहीं बात करें पड़ोसी देश की तो भूटान उन्नीसवें नंबर पे, श्रीलंका सिक्सटी सेवेंथ और चाइना एक सौ बारहवां स्थान मिला है, ठीक है। तो आइसलैंड जो है तो दुनिया का सर्वाधिक शांतिपूर्ण वाला देश बन गया है और भारत जो है इस नंबर पे 136 स्थान पर है। चलिए अब बात कर ले दोस्तों, कल की क्विज का आंसर देख लेते हैं। कल मैंने क्वेश्चन पूछा था, हाल ही में आरबीआई का नया डिप्टी गवर्नर किसे नियुक्त किया गया है? दोस्तों हाल ही में जो आरबीआई का नया डिप्टी गवर्नर यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का जो उप गवर्नर नियुक्त किया गया वो किया गया एम के जैन जी को। वर्तमान में आरबीआई के गवर्नर कौन है? उर्जित पटेल जी हैं, ठीक है। अब देख लेते हैं दोस्तों आज Current affairs का क्वेश्चन। तो आज का Current affairs क्वेश्चन दोस्तों, हाल ही में विश्व साइकिल दिवस कब मनाया गया? ऑप्शन है एक जून, दो जून, तीन जून, चार जून। तो आप लोगों को कमेंट जरूर करना है। यदि आप लोगों ने अभी हाल ही की वीडियो देखी होगी तो आपको आंसर पता होगा, और यदि आपने अभी कल की वीडियो नहीं देखी दोस्तों Current affairs की यहाँ पे प्ले होगी, आप उसको देख सकते हैं। और ऐसी डेली मॉर्निंग में वीडियोस पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक इसे जरूर करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। तो दोस्तों मिलते हैं कल Current affairs की वीडियो के साथ, तब तक अपना ध्यान रखिएगा। मिलते हैं कल की वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।